गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन पिछली कक्षाओं में हम लोगों ने पढ़ा था औकारांत पुल्लिंग, अर्थात अ से अंत होने वाला और पुल्लिंग जिससे पुरुष जाति का बोध होता है। और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Aakarant striling, यानी कि जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है, और आकारांत यानी कि आ से अंत होने वाला, जैसे सीता, गीता, लता, हेमा इत्यादि। ठीक है, अब पिछली कक्षाओं में जैसे आपने पढ़ा था एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ऐसे ही यहाँ भी एक वचन, द्विवचन और बहुवचन होगा। अब यहाँ ध्यान से देखिए, कोकिला माने कोयल, यहाँ आकारांत है कोकिला। ऐसे ही जब एक कोयल है तो कोकिला, अब जहां दो हो जाएंगे तो द्विवचन में हो जाएगा तो कोकिले यानी कि दो कोयल, और जब बहुत बहुत सारे कोयल होंगे तो कोकिला हो जाएगा। ऐसे ही लता, जब एक लता है तो लता, और जब दो होंगे तो लते, और बहुत सारे होंगे तो लता। ऐसे ही जब एक लड़की होगी तो बाला, ऐसे जब दो लड़कियां होंगी तो बाले, और जब बहुत सारी लड़कियां होंगी तो बाला। अब ऐसे ही हो जाएगा मक्षिका, जब एक मक्खी है तो देखिए मक्खी स्त्रीलिंग होता है, आकारात्मक है, यहाँ आकारांत मक्षिका आ है ना, ध्यान दीजिए। अब देखिए मक्षिके यानी कि दो मक्खियां, ऐसे ही अनेक मक्खियां, जब अनेक मक्खियां होंगे तो मक्षिका। ऐसे ही जब एक चूहिया है तो मूसिका, ऐसे ही जब दो चूहिया है तो दो, जब दो चूहिए हो जाएंगे तो मूसिके, और बहुत सारे चूहिए हो जाएंगे तो जब अनेक चूहिया हो जाएंगे तो मूसिका। ऐसे ही जब एक चींटी है तो पिपीलिका, जब दो चींटी तो पिपीलिके, जब दो चींटियां हैं तो पिपीलिके, और जब अनेक सारे चींटियां हैं तो पिपीलिका। ऐसे ही गायिका, एक गायिका हो गए, गायिके दो गायिकाएं, और जब अनेक सारी गायिकाएं होंगी तो गायिका। ऐसे ही अब कलिका यानी कि एक कली, कलिके यानी कि दो कली, और कलिका माने बहुत सारी कलियां। अब देखिए यहां छात्रा, एक छात्रा, जब दो है तो दो छात्रे, और जब बहुत सारी होंगी तो छात्रा। ऐसे ही एक चिड़िया है तो चटका, जब दो चिड़िया है तो चटके, और जब बहुत सारी चिड़िया हैं तो चटका। ऐसे ही एक लेखिका है तो लेखिका, जब दो हैं तो लेखिके, और जब बहुत सारी हैं तो लेखिका। ऐसे ही नौका, एक नाव है तो नौका, जब दो है तो नौके, और बहुत सारे हैं तो नौका। अब यहां देखिए ऐसे ही एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में बहुत सारे वर्ड्स को देख करके आपको बताया गया है यहाँ। जैसे धरा, धरे, धरा, जब एक धरा, धरा मतलब होता है भूमि, तो एक धरा है तो एक वचन में तो धरा, अब जो दो धरे होंगे तो धरे, जब दो भूमि होंगी तो और बहुत सारी होंगी तो धरा। ऐसे ही जटा, जटे, जटा, सेविका, सेविके, सेविका, ऐसे ही पेटिका, पेटके, पेटिका, ऐसे ही बाटिका, बाटिके, बाटिका, ऐसे ही पाठशाला, पाठशाले, पाठशाला, ऐसे ही गदा, गदे, गदा, ऐसे ही छुरिका, छुरिके, छुरिका, कन्या, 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 शिक्षिका, शिक्षिके, शिक्षिका, सरिता, सरिते, सरिता, सरिता मतलब होता है नदी, मणिका, मणिके, मणिका, मणि होता है। अब देखिए यहां, यहां है कुछ वर्ड्स मीनिंग, इसको या आपको लर्न करना है, याद करना है इसको। कोकिला मने कोयल, लता मने बेल, लता मने बेल होता है, लत्तियां होती हैं, उसको जो जो एक दूसरे के सहारे मतलब सहारे खड़े होते हैं, ठीक है, जिसको क्रीपर बोलते हैं। अब बाला मने लड़की, महिला मने स्त्री, मक्षिका मने मक्खी, मूसिका मने चूहिया, पिपीलिका मने चींटी, गायिका मने गायिका, कलिका मने कली, छात्रा मने शिष्या, चटका मने चिड़िया, लेखिका मने लेखिका, सेविका मने नौकरानी, पेटिका मने पेटी, नौका मने नाव, छुरिका मने छुरी। इसको आपको अच्छे से याद करना है और प्रैक्टिस करना है। Okay, have a nice day.